सब्सक्राइब करिए हमारे official YouTube channel government jobs Uttar Pradesh को और साथ ही में बेल आइकन को दबाइए हमारे वीडियोस के नोटिफिकेशन के लिए। Hello everyone, welcome to government jobs Uttar Pradesh. This is Ritu Pandey. इस वीडियो में हम देखेंगे ऑनलाइन परीक्षाओं को लेके उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग जो है विचार कर रहा है और इसी न्यूज़ को हम देखेंगे डिटेल में। इससे पहले मैं आपको बता दूँ कि हम यूट्यूब चैनल के अलावा हमारी वेबसाइट भी है, आप हमें वहाँ पर भी विजिट कर सकते हैं। इसके अलावा आप हमें फेसबुक पेज पर भी फॉलो कर सकते हैं और हमारे लेटेस्ट न्यूज़ और स्टडी मटीरियल के लिए हमारा ऐप्स डाउनलोड कर सकते हैं जो कि बिल्कुल फ्री है। तो चलिए हम यहाँ पर देखते हैं इस न्यूज़ को डिटेल में। यहाँ पे आप जैसे कि हेडलाइन भी देख रहे होंगे कि ऑनलाइन परीक्षाओं को लेके जो है कि रेस में पिछड़ रहा है लोक सेवा आयोग। यहाँ पर आ, मैं आपको बताऊँ कि अभी जो है आयोग के सचिव जो हैं उनका ये कहना है कि कम सीटों पे भर्ती के लिए जो है जो परीक्षाएँ होती हैं, छोटी परीक्षाएँ होती हैं, उनकी परीक्षाएँ जो है ऑनलाइन कराने पर अभी विचार चल रहा है। यानी कि अभी बड़े जो एग्ज़ाम होते हैं यूपी पीसीएस के, पीसीएस जे के, इस पर अभी कोई भी फोकस नहीं है। यहाँ पर एक चीज़ और आप देख सकते हैं कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग तकनीकी लिहाज से अन्य संस्थानों के मुकाबले काफ़ी पिछड़ गया है। आप जैसा कि आप खुद भी देख रहे होंगे कि अभी जितने भी एग्ज़ाम होते हैं बैंकिंग के हैं और भी जो एग्ज़ाम्स हैं वो सारे, उनको देखा जाए तो वो अपडेट हैं, उनके एग्ज़ाम ऑनलाइन हो रहे हैं। अभी एसएससी ने भी अपना ऑनलाइन एग्ज़ाम कर लिया है और यहाँ पे जो है यूपी पीसीएस अभी नहीं कर रहा है, लोक सेवा आयोग का अभी पीछे है इसमें। यहाँ पे मैं बताऊँ कि मोबाइल, कंप्यूटर और इंटरनेट के युग में आयोग से भर्ती परीक्षाओं समेत तमाम अन्य कार्य कागजी तौर पर ही हो रहे हैं यहाँ पे। तो ऐसा क्यों हो रहा है? यहाँ पे एक रीज़न ये बताया जा रहा है कि आयोग का तर्क है कि गोपनीयता बताने बरतने के कारण जो है महत्वपूर्ण परीक्षाएं ऑनलाइन नहीं करा सकते हैं, लेकिन कुछ छोटी परीक्षाओं को ऑनलाइन यानी कंप्यूटर आधारित कराने पर मंथन चल रहा है। तो ये चीज़ें हैं। फिर दूसरा एक पॉइंट मैंने आपको ये बताया, दूसरा पॉइंट इनका ये रीज़न है कि परीक्षाओं में संघ लोक सेवा आयोग के तरीके को अपन को वो अपना रहे हैं। उनका ये कहना है कि जब संघ लोक सेवा आयोग जब ऑफलाइन एग्ज़ाम करा रहा है, लिखित परीक्षा करा रहा है, तो उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग भी अब जो उसी के तर्ज पे करता है सब कुछ, तो वो भी पेपर वर्क ही आधारित एग्ज़ाम्स कराएगा। यहाँ पे पीसीएस का है, पीसीएस जे का है, अभियंत्रण सेवा है, कुल सचिव प्रवक्ता, मुख्य अग्नि शमन अधिकारी सहित अन्य सभी परीक्षाएं आयोग सभी लिखित रूप में ही करा रहा है और इसके चलते उत्तर पुस्तिकाओं के परिवहन, स्कैनिंग आदि कार्यों में कई दिन लग जाते हैं। यहाँ पे आ, कुछ चीज़ें और भी हैं जो अपडेट हुई हैं, जैसे कि आ, अभी आंसर की आई है वो भी ऑनलाइन आई है, आ, इसकी वेबसाइट पे ऑनलाइन हुआ है, रिज़ल्ट भी ऑनलाइन हो रहे हैं, रिक्रूटमेंट भी ऑनलाइन अब हो गया है, फॉर्म सबमिट करने का भी हर चीज़ अभी ऑनलाइन हो गया है वेबसाइट पे, बस एग्ज़ाम जो है वो ऑफलाइन हो रहा है। तो उन इसको भी जो है ऑनलाइन कराने का जो है इस पर भी ध्यान देना चाहिए कि अगर ऑनलाइन होता है तो ट्रांसपेरेंट होगा एग्ज़ाम कुछ हद तक, और कुछ क्या मतलब जब है सही और फिर सारी चीज़ें रिज़ल्ट आने में भी जो है रिज़ल्ट भी जल्दी आएँगे। पर ये जो है इस तरीके की बातें कही जा रही हैं कि अभी अभी एक और चीज़ इस न्यूज़ में आप देख सकते हैं यहाँ पे कि अभी जो आंसर की आई थी उसकी जो है आपत्ति आमंत्रित करने के लिए उन्होंने जो है हार्ड कॉपी ही मांगी है, वो भी ऑनलाइन नहीं बोला, उन, उसको ऑनलाइन नहीं किया गया है। तो ये कुछ चीज़ें जो हैं यहाँ पर आ, सवाल खड़ा करती है कि ऐसा क्यों किया जा रहा है इसको। और इन आयोग का ये कहना है कि गोपनीयता व सुरक्षा के लिहाज से कंप्यूटर आधारित परीक्षाएँ नहीं कराई जा रही हैं और कुछ चीज़ों को जो है गोपनीयता उसके लिए रखी जा रही है। तो ये न्यूज़ है। और इसके अलावा उनका सबसे बड़ी बात तो ये कहनी है कि आयोग ने इसके लिए यूपीएससी यानी संघ लोक सेवा आयोग से होने वाली परीक्षाओं का भी हवाला दिया है कि वहाँ लिखित परीक्षाएँ ही कराई जाती हैं, तो फिर इसमें कैसे इसे करा सकते हैं। तो अभी तो फ़िलहाल इस न्यूज़ में सिर्फ यही कहा गया है कि जो छोटी परीक्षाएँ होती हैं, छोटी पोस्ट जो छो, जो छोटी छोटी वैकेंसीज निकली हैं वही निकल रही हैं, बस वही ऑनलाइन होने की उस पर ही विचार चल रहा है। हो सकता है इन फ्यूचर में ये सारे एग्ज़ाम्स भी ऑनलाइन हो जाएं। और इससे रिलेटेड और भी अगर जो भी न्यूज़ है उसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, बगल में दिए हुए बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा मेरे लेटेस्ट वीडियोस के नोटिफिकेशन के लिए। Thank you.